नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, Railway Exam Calendar 2024 का यहाँ पर जो नोटिफिकेशन आए हैं उनके एग्ज़ाम डेट को लेकर एक एक्सपेक्टेड कैलेंडर वायरल हो रहा है। इसकी सच्चाई जानते हैं और एक्चुअल में जानते हैं ये सभी एग्ज़ाम्स कब होने वाले हैं। एएलपी हो गया, technician, sub inspector, constable, JE, paramedical, NTPC, तो इनके एग्ज़ाम कब तक हो सकते हैं। आपने यदि फॉर्म डाला है तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो कैंडिडेट ने यहाँ पर शेयर किया कि ये सही है क्या जो वायरल हो रहा है यहाँ पर एग्जाम डेट को लेकर। तो यहाँ पर पहला ही पॉइंट आपका क्लियर कर दूँ, ये जो वायरल नोटिस है बिल्कुल फेक है। जब भी इस टाइप से कोई भी नोटिस आता है तो सबसे उसके नीचे सिग्नेचर वगैरह है, सारा कुछ एकदम ऑफिशियल लैंग्वेज में होता है। यहाँ पर आप चेक करेंगे ना, स्पेलिंग भी गलत है Technician की, ये देखिए टी सी एच आई थोड़ा ही होता है। इस टाइप की मिस्टेक ऑफिशियल नोटिस में नहीं होती है। लेकिन जिसने भी ये फेक नोटिस बनाया है काफ़ी ध्यान रखा गया है। एग्ज़ाम सैटरडे संडे को नहीं दिया है, जो ऑफिशियल एग्ज़ाम एसएससी के हो रहे हैं उनके बीच में नहीं दिया है। अब अपन जानने की कोशिश करते हैं इनका एग्ज़ाम लगभग कब तक हो सकता है। प्रत्येक का यहाँ पर एएलपी की बात करेंगे, technician, SI, constable, JE, paramedical, NTPC सभी का। देखिए इन सभी वैकेंसीज़ का ऑफिशियल विज्ञप्ति आ गई है, आपने आवेदन भी किया है, लेकिन एक चीज़ आप अभी भी क्या कर रहे हो, शुरुआत नहीं कर रहे हो। जब से ये चीज़ शुरुआत कर दी ना, आपको एग्ज़ाम वगैरह ये देखने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, क्योंकि एक बार सिलेक्शन हो गया ना, सारे झंझट खत्म है। इस हेतु अभी से आपको लग जाना है text book pass pro join करके प्रीवियस ईयर के पेपर प्लस उन पर आधारित मॉक टेस्ट देने हैं। NTPC की तैयारी कर रहे हो, भले ही आप एएलपी कर रहे हो, Technician की कर रहे हो। अभी मैंने चेक किया तो यहाँ पर दो वर्ष का पास प्रो किफ़ायती पड़ रहा है, जैसे एक साल का छः सौ आठ में पड़ रहा है, और टीटीजी के कूपन कोड से, ये वाले कूपन कोड से आपको तेरह प्रतिशत का डिस्काउंट मिल जाएगा। और आने वाले दो वर्ष में जो भी एग्जाम आए, रेलवे का, एसएससी का, आपके स्टेट पुलिस का, टीचिंग वगैरह सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, कहने का मतलब सात सौ प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट है, प्रीवियस ईयर के पेपर सहित यहाँ पर कवर होता है, एक्स्ट्रा फैक्ट सहित डिटेल में सॉल्यूशन होता है। यानी यहाँ पर आप जो बार बार मॉक देंगे और फिर अपनी गलतियों को आप देखेंगे और उसमें सुधार करेंगे तो ज़रूर आपकी रैंक आएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे पास प्रो ज्वाइन करना है टीटीजी के कूपन कोड से, ज़रूर देखना डेमो वीडियो। अब Reality की बात करें, जैसे कि इन्होंने कहा कि एएलपी का एग्जाम ये पच्चीस नवंबर से उनतीस नवंबर को ख़त्म कर रहे हैं। अब देखिए एक चीज़ क्लियर है कि एमटीएस का भी एग्जाम चल रहा है, जो कि चौदह नवंबर लास्ट डेट है एमटीएस की। तो इन्होंने इस कैलेंडर को थोड़ा इस प्रकार से सेट किया कि आपको रियल लगे। हम सभी ने बात की थी कि आपका एक्सपेक्टेड एएलपी का एग्ज़ाम है वो चौदह नवंबर के बाद कभी भी हो सकता है, नवंबर और दिसंबर की शुरुआत में। और एग्ज़ाम डेट भी इस प्रकार से सेट कर रखी है कि कहीं पर भी सैटरडे संडे को एग्ज़ाम नहीं है, क्योंकि उनको पता है टीसीएस का सैटरडे संडे को एग्ज़ाम का ऑफ रहता है। हाँ, एएलपी का होने को एग्ज़ाम छः से दस दिन में हो सकता है, लेकिन इसके लिए कंडीशन है कि चार शिफ्ट में एग्जाम हो। अभी विंटर का चल रहा है, इससे पहले आपने देखा है एसएससी का एग्जाम सीएचएसएल वगैरह चार शिफ्ट में हुआ है, लेकिन अभी सीजीएल का आपने देखा कि तीन शिफ्ट में ही हो रहा है। विंटर सीजन में थोड़ा ये तीन शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, लेकिन ये जो इन्होंने कैलेंडर सेट किया वो लग रहा है कि चार शिफ्ट के अकॉर्डिंग किया है, क्योंकि यहाँ पर भी अच्छा खासा डाटा है। आपको पता है एएलपी में लगभग उन्नीस से बीस लाख कैंडिडेट है, उन्होंने फॉर्म डाला है, तो लगभग आठ दिन के आसपास तो फॉर्म आपकी एग्जाम डेट जा सकती है। अब देखिए इस फेक नोटिस को बताने का कोई मतलब नहीं है, Reality जानते हैं।
एक्चुअल में देखने की कोशिश करते हैं ALP technician, NTPC, JE, RPF, paramedical का एग्जाम कब तक हो सकता है। देखिए रेलवे ने एग्जाम जो कैलेंडर जारी किया था ना वो इस टाइप से कुछ जारी किया था और इन्होंने जो यहाँ पर पीरियड बताया था उसके अकॉर्डिंग वैकेंसीज तो आई, लेकिन एग्जाम डेट है वो इनकी रियल नहीं निकली। वैकेंसीज तो आपके अक्टूबर से दिसंबर में लेवल वन ग्रुप डी की भी आना प्रस्तावित और जो आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर इन्होंने जो टेंटेटिव टाइमलाइंस जारी की थी एएलपी की वो बिल्कुल फेक हो गई। अगस्त जा चुका है, अगस्त से पहले पहले इन्होंने एग्जाम स्टार्ट होने की बात कही थी, चाहे आपका एएलपी हो, Technician का इन्होंने कहा का कि हम अपना एग्जाम अक्टूबर से दिसंबर में कंडक्ट कराएंगे, लेकिन Technician के अभी तो फॉर्म इन्होंने रीओपन कर लिया है। अब वैकेंसीज में अपन देखेंगे तो एएलपी में टोटल अट्ठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे वैकेंसीज है, पहले इतनी वैकेंसीज नहीं थी, रिवाइज्ड वैकेंसीज हुई है आपके जुलाई में। वैसे फॉर्म आपके उन्नीस फेब तक लास्ट भरे गए थे और फिर आपने सात अगस्त तक आरआरबी को चेंज किया है, उसके बीच में आपका एप्लीकेशन स्टेटस स्टेटस आया, फोटो और सिग्नेचर री अपलोड किया तो एप्लीकेशन स्टेटस आया, लेकिन वैकेंसीज रिवाइज्ड होने के बाद यहाँ पर आरआरबी आपने चेंज की। तो अगस्त तो यूं ही इन्होंने निकाल दिया, बार बार यहाँ पर नए नए नोटिस डालकर हैं और वैकेंसीज वगैरह बढ़ाकर, और वैसे जून से अगस्त के मध्य एग्जाम होना था लेकिन ये नहीं हुआ। अब Technician की बात करें तो इन्होंने फॉर्म अभी रीओपन कर लिया। वैसे नौ मार्च से आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को टोटल वैकेंसी सभी को पता है चौदह हज़ार दो सौ अट्ठानवे है और इनका री अपलोड फोटो सिग्नेचर भी सलाह तीन से सात जून है। फिर वैकेंसी इन्होंने चौदह हज़ार दो सौ अट्ठानवे की, तो अभी फॉर्म चल रहे हैं दो से सोलह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक दोबारा आप भर सकते हो, आरआरबी चेंज कर सकते हो। और कैलेंडर के मुताबिक अक्टूबर से दिसंबर के मध्य एग्जाम होना था जो अभी संभव नहीं लग रहा है। अब JE की बात करें तो JE का आपको पता है वैकेंसी तीन हज़ार नौ सौ सॉरी सात हज़ार नौ सौ इक्यावन आई है। फॉर्म आपके उनतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक डाले गए हैं। पैरामेडिकल में तेरह सौ छिहत्तर वैकेंसी है, सोलह सितंबर तक फॉर्म डाले गए हैं। इसी प्रकार NTPC की देखेंगे तो अभी फॉर्म चल रहे हैं, जैसे NTPC तेरह अक्टूबर लास्ट डेट है। ग्रेजुएट लेवल की जो आठ हज़ार एक सौ तेरह वैकेंसी थे और ट्वेल्थ लेवल की तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस वैकेंसीज बीस अक्टूबर लास्ट डेट है। ग्रुप डी का नोटिफिकेशन है, अक्टूबर से दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक जारी होने की संभावना है। इस बीच आपने देखा इसके बीच में आरपीएफ का भी एक नोटिफिकेशन आया था जो आरआरबी की तरफ से नहीं है, आरपीएफ अलग से है। एसआई का आया है जीरो वन दो हज़ार चौबीस और कांस्टेबल का जीरो दो दो हज़ार चौबीस है। एसआई में चार सौ बावन, कांस्टेबल में आपके चार हज़ार दो सौ आठ वैकेंसीज है। अब यहाँ पर एक चीज़ स्पष्ट हुई है, हाल ही में एक आरपीएफ एसआई का नोटिस आया है जिसमें इन्होंने एप्लीकेशन स्टेटस जारी किया है, यानी कि इनका फॉर्म एक्सेप्ट किया गया है। इससे पहले इन्होंने जून में फ़ोटो रीअपलोड कराया था, लेकिन एप्लीकेशन स्टेटस देखिए तीस सितंबर को आया है, यानी साढ़े तीन महीने के बाद फोटो रीअपलोड करने के बाद इनका एप्लीकेशन का स्टेटस जारी किया गया, वो भी एसआई का जारी किया गया। यहाँ से अब तक एप्लीकेशन स्टेटस की बात करें तो एएलपी का पहले जारी किया था, बाद में इन्होंने दोबारा फॉर्म रीओपन कराया, लेकिन अब एएलपी का तो सारा काम हो चुका है लगभग। और सेकंड यहाँ पर काम जो एक तरीके से परफेक्ट रूप से हुआ है वो एसआई और कांस्टेबल का एप्लीकेशन स्टेटस के मामले में ये एक नंबर पर है, पहला जो भर्ती है जिसमें एप्लीकेशन स्टेटस सक्सेसफुली हुआ जारी। अब एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट की बात करें तो इन सभी को जो एग्जाम अभी चल रहे हैं आपको बता दूं, एसएससी के एग्जाम कैलेंडर के मुताबिक जनवरी फरवरी में आपका एक एग्जाम प्रस्तावित है जो एसएससी जीडी का है। नेक्स्ट 2025 में एसएससी जीडी का एग्जाम जनवरी फरवरी की बात हो रखी है, तो इससे पहले पहले यहाँ पर कुछ एग्जाम होने की संभावना है। एग्जाम डेट की और बात करें, सबसे पहले एएलपी की अपन बात कर लेते हैं। एएलपी सीबीटी वन का एग्जाम डेट है अभी स्थिति के अनुसार है चौदह नवंबर के बाद और दिसंबर के शुरुआत में, तो नवंबर दिसंबर ये संभावना बन रही है एएलपी के एग्जाम को लेकर है। काफ़ी ट्विटर ट्रेंड वगैरह भी हुए हैं, तो यहाँ से ये थोड़ा क्लियर हो रहा है कि नवंबर दिसंबर में हो सकता है। ये चीज़ एक्सपेक्टेड है, कन्फर्मली नहीं है। Technician का फॉर्म रीओपन हुए हैं, इससे पहले Technician से पहले आपका आरपीएफ का हो जाएगा। आरपीएफ एसआई कांस्टेबल के होने की संभावना है Technician से पहले। यहाँ पर नवंबर में होता है, जैसे चौदह नवंबर है तो बीस नवंबर से ये कराते हैं मानते हैं, तो दस दिन लग जाएंगे। और दिसंबर में ये कराना चाहे तो आपके आरपीएफ का एग्ज़ाम करा सकते हैं। दिसंबर में आरपीएफ का एग्ज़ाम हो सकता है क्योंकि इसका स्टेटस आउट हो चुका है आरपीएफ एसआई का। अब दिसंबर में आरपीएफ का एग्ज़ाम होता है, उस केस में जनवरी फरवरी में आपको पता जीडी का प्रस्तावित है। बीच में Technician का कुछ कराने की कोशिश करें और जीडी का फरवरी में कर दे, क्योंकि टीसीसीडी एग्ज़ाम दोनों की लेती हैं, तो उस केस में यहाँ पर ये जनवरी में Technician का, दिसंबर एंडिंग और जनवरी में Technician का भी ये करा सकते हैं। यानी ये सी एन वाइज चलेंगे, पहला I L P का सी एन है, उसके बाद Technician का है, आरपीएफ का अलग से है वैसे सी एन, तो ये बीच में आ सकता है, एएलपी के बाद आरपीएफ का आ सकता है, या फिर शुरुआत आरपीएफ से ये कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर JE Paramedical का सी सी एन है, JE का है, पैरामेडिकल का है। अब बीच में ये फरवरी में यदि करा देते हैं जीडी वगैरह का, तो फिर ये JE Paramedical का मार्च में चला जाएगा। उसके बाद NTPC का अप्रैल मई में चले जाने की संभावना है। उसके बाद ग्रुप डी का भी आना है जो कि जून तक जा सकता है, जून जुलाई तक जा सकता है। ये अभी संभावनाएं दिख रही है। यदि रेगुलर ये एग्ज़ाम कराना स्टार्ट कर दें और एक कंटिन्यूटी रूप से कराते रहें और कोई भी दिक्कत नहीं है, बीच में प्रॉब्लम नहीं आए, जिस प्रकार एसएससी के चलते हैं उसी प्रकार यहाँ पर टीसीएस इनका भी साथ में चलाएं तो काम हो सकता है जून जुलाई तक। उसके बाद NTPC का सीबीटी टू वगैरह है, सारी प्रक्रिया है। बहुत सारे एग्जाम्स यदि हो गए ना तो पच्चीस में भाई एग्ज़ाम ही एग्ज़ाम होंगे। तो टोटल यहाँ पर अट्ठावन हज़ार छः सौ बयालीस वैकेंसी का एग्ज़ाम्स हैं, वो अभी एक तरीके से ये रिक्तियाँ निकल चुकी हैं। एएलपी का आप देखेंगे, उसके बाद Technician की देखेंगे, JE की देखेंगे, पैरामेडिकल की देखेंगे, आरपीएफ की देखेंगे, NTPC की देखेंगे। टोटल ग्रांड टोटल होता है अट्ठावन हज़ार छः सौ बयालीस। और कोई डाउट है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और जो भी इस टाइप से नोटिस वगैरह निकलते हैं, फेक है या फिर सही है, उसका विश्लेषण करके आपको टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले अपडेट मिल जाती है। न्यू कैंडिडेट जो टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। और text book pass pro join करके कम से कम एग्जाम से पहले आपको तीस से चालीस मॉक टेस्ट लगाने हैं। वहीं से आपका पता चलेगा कि कितना लेवल गड़बड़ है या फिर कौन से सब्जेक्ट या सेक्शन टॉपिक में आप बार बार गलतियां कर रहे हो, उसमें सुधार करेंगे तो ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। कैसे टेक्स्ट बुक का Pass Pro ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो देख लेना। TTGK कूपन कोड से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।